MadhyaPradesh में बीस से ज्यादा जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के अधिकारियों का कहना है कि MadhyaPradesh में साइक्लोनिक सर्कुलेशन और मानसून ट्रफ लाइन की वजह से आज तेज बारिश हो सकती है। हालांकि ग्यारह अगस्त से बारिश की एक्टिविटी कम हो जाएगी। इस दौरान कहीं-कहीं बूंदाबांदी और गरज चमक की स्थिति बनी रहेगी। Bhopal के राजा भोज एयरपोर्ट पर इंटरनेशनल उड़ान शुरू होने से पहले MoneyExchange काउंटर खुलेगा, जिससे विदेश यात्रा पर जाने वाले यात्रियों को सुविधा मिलेगी। भारतीय रुपयों के बदले आसानी से विदेशी मुद्रा मिल सकेगी। विंटर सीजन में डायरेक्ट दुबई उड़ान की उम्मीद भी इससे बढ़ी है। MadhyaPradesh के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव शनिवार को टीकमगढ़ जिले के दौरे पर रहे। उन्होंने यहां लाडली बहना कार्यक्रम के तहत बहनों से राखी बंधवाई। इस दौरान प्रदेश की लाडली बहनों के खाते में लाडली बहना योजना के बारह सौ पचास रुपए और रक्षाबंधन का सगुन दो सौ पचास रुपए यानी कुल पंद्रह सौ रुपए ट्रांसफर किए। HajYatra दो हज़ार पच्चीस के लिए घोषित की गई पॉलिसी न सिर्फ अब तक की सबसे जल्दी ऐलान की गई पॉलिसी है, बल्कि इसके मुताबिक शुरू होने वाली आवेदन प्रक्रिया भी अतिशीघ्र प्रतिक्रिया का हिस्सा कही जा सकती है। चयनित हाजियों से ली जाने वाली आवेदन राशि से जहां सरकार को करोड़ों रुपए मिलने की उम्मीद है। MadhyaPradesh में सरकारी विभागों और उपक्रमों में काम कर रहे तीन पॉइंट पच्चीस लाख ठेका और आउटसोर्स कर्मचारियों के लिए राहत भरी खबर है। श्रम विभाग ने एक नई गाइडलाइन जारी की है, जिसके अनुसार अब इन कर्मचारियों को बीमा, ग्रेच्युटी, बोनस, ओवरटाइम, भविष्य निधि और साप्ताहिक अवकाश जैसी सुविधाएं दी जाएंगी। Bundelkhand में राशन वितरण वाली मशीन महज अंगूठा छाप प्रतीत हो रही है। दरअसल राशन दुकानों में हितग्राहियों से मशीन में अंगूठा तो लगवा दिया जाता है, पर उन्हें राशन नहीं दिया जाता, जिससे उनसे छलावा किया जा रहा है और जनता राशन के लिए भटक रही है। MAPCOST में नदियों के संरक्षण और उसके बचाव को लेकर जागरूकता कार्यक्रम कराने में भी फर्जीवाड़ा करने का मामला सामने आया है। पहले तो बिना विधिवत स्वीकृति केंद्र से मिली राशि से दुगुनी राशि खर्च की, फिर कार्यक्रम कराने कोटेशन भी चार महीने बाद फर्जी तरीके से बनाए गए। अब इसकी शिकायत की गई है। उच्च न्यायालय MadhyaPradesh जबलपुर खंडपीठ ने जाम सावली तहसील सौसर जिला पारडुना स्थित चमत्कारी श्री हनुमान मंदिर ट्रस्ट को भंग कर दिया है। दरअसल जाम सावली हनुमान ट्रस्ट पर अनियमितताओं के आरोपों के चलते ट्रस्ट के चौबीस में से सत्रह सदस्यों ने अध्यक्ष धीरज चौधरी के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया था और बारह नए सदस्यों की सदस्यता पर आपत्ति ली थी। Ujjain जिले के पान बिहार चौकी पुलिस ने दो साल से फरार चल रहे इनामी आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी एक धोखाधड़ी के मामले में फरार चल रहा था। पुलिस ने उसे गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया है। Bhopal के हुजूर विधानसभा के विधायक रामेश्वर शर्मा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के HarGharTiranga अभियान के अंतर्गत चौदह अगस्त को भारतवर्ष की विशाल तिरंगा यात्रा आयोजित करने जा रहे हैं। यह तिरंगा यात्रा कर्मश्री संस्था के तत्वाधान में आयोजित की जाएगी, जिसमें Bhopal सहित क्षेत्र के पैंसठ से सत्तर हजार देशभक्त नागरिकों के शामिल होने की संभावना है।